Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। JPSC PT Jharkhand Public Service Commission prelims exams के लिए आपके पेपर वन की क्लासेस में स्वागत है। पेपर वन हमारा क्या है? पेपर वन जीएस होता है और जीएस इसमें आपका जो जनरल जीएस है वहाँ से प्रश्न आएंगे। इसमें आपका main Indian history, polity, geography, economics, current affairs और कुछ झारखंड के भी प्रश्न रहेंगे। तो पेपर वन का प्रिपरेशन कर रहे हैं और ये क्लास एवरी डे, जैसे आज आपका स्टार्टिंग क्लास है, एवरी डे सेवन ए एम को आपको ये क्लासेस मिल जाएगी और ये टिल एग्जाम तक ये बैच अब चलेगी। ये क्लासेस एग्जाम तक पर डे आपको मॉर्निंग में क्लासेस मिल जाएगी पेपर वन की, और एट ए एम को आपको मिल जाएगी पेपर टू की। तो पेपर टू में क्या होता है? झारखंड। तो इसके एक घंटे बाद आपको एट ए एम को पेपर टू की क्लासेस मिल जाएगी। तो चलिए पेपर वन की क्लासेस को स्टार्ट करते हैं और ऐसे ऐसे टॉपिक को हम लोग सेलेक्ट कर रहे हैं जहाँ से प्रश्न अक्सर आते हैं और वो हंड्रेड परसेंट है कि आपका वहाँ से प्रश्न आएगा, क्योंकि अभी हमें स्मार्ट तरीके से पढ़ना होगा, क्योंकि आपके पास अभी समय कितने हैं आपका, जैसे सत्रह मार्च को एग्ज़ाम है तो फरवरी पूरा है और मार्च आप पंद्रह तक ही लेके चलें, मतलब आपके पास फोर्टी फाइव डेज के लगभग समय है। ओवरऑल हम बिल्कुल अगर मिला लें पूरे कंप्लीट सत्रह या तो फोर्टी फाइव भी नहीं है, फोर्टी थ्री के लगभग आपका डेज है, तो फोर्टी फाइव डेज है। तो फोर्टी फाइव डेज में आपको पूरा हिस्ट्री को ख़त्म करना है, इकोनॉमिक्स को ख़त्म करना है, ज्योग्राफी को ख़त्म करना है, पॉलिटी को ख़त्म करना है, करंट अफेयर्स को करना है और झारखंड को भी करना है अच्छे से, क्योंकि एक पेपर झारखंड का ही है। तो इतने कम समय में हम पूरे इंटायर सिलेबस को नहीं देख सक पाएंगे और इंटायर के देखने के चक्कर में आपका बहुत सारा छूट जाएगा। इसलिए मेन मेन पॉइंट्स जहाँ पे प्रश्न आते हैं जिस टॉपिक से, उस टॉपिक को टच करते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो संथाल विद्रोह से ऐसा एक भी jpsc का एग्जाम नहीं है आप प्रीवियस ईयर निकाल लें जहाँ पे संथाल विद्रोह से प्रश्न ना पूछा गया हो। इसीलिए हमने स्टार्ट किया है अभी संथाल विद्रोह को। चलिए संथाल विद्रोह को स्टार्ट करते हैं, हम लोग पढ़ेंगे संथाल विद्रोह कहाँ हुआ था। तो सबसे पहले उस एरिया को देख लें। ये झारखंड का मैप है, झारखंड के इस इलाके में हुआ था। इस इलाके में कौन कौन से जिले पड़ते हैं? ये संथाल परगना का इलाका है ना, एसपी संथाल परगना का इलाका है, जहाँ संथाल परगना में जो जिले हैं दुमका, गोड्डा, देवघर, साहिबगंज, पाकुड़, ये जो सारे जिले हैं, इन जिलों में संथाल परगना का यहाँ पर संथाल परगना का जो इलाका है यहीं पे संथाल विद्रोह हुआ था। संथाल विद्रोह को आपको हुल विद्रोह भी कहीं कहीं मिल जाएगा, संथाल हुल कहा जाता है इसे, संथाल हुल भी कहा जाता है, या सिदो कान्हू का विद्रोह कहा जाता है, क्योंकि इसके मुख्य नेता कौन थे? सिदो कान्हू थे।
और इस विद्रोह को संथाल परगना की प्रथम जनक्रांति भी कहा जाता है। आपसे अगर पूछा जाए कि संथाल परगना की प्रथम जनक्रांति कौन सी विद्रोह को कहा जाता है, तो 1855 की, 1855 के संथाल विद्रोह को संथाल परगना की प्रथम जनक्रांति भी कहा जाता है। कार्ल मार्क्स से परिचित है, उन्होंने इस विद्रोह को कहा कि भारत की प्रथम जनक्रांति है। संथाल परगना की तो छोड़िए, ये भारत की प्रथम जनक्रांति है, कार्ल मार्क्स ने कहा। ये बहुत बार पूछा गया है कि भारत की प्रथम जनक्रांति को, भारत की प्रथम जनक्रांति संथाल विद्रोह को किसने कहा है, तो कार्ल मार्क्स ने कहा है। इस स्टेटमेंट को आप लोग याद रखें। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस विद्रोह को जो लीड किया उसमें सीदो, कान्हो, चांद, भैरव और उसकी दो बहनें थी फूलो और झानू, इन्होंने प्रारंभ किया। ये चार भाई थे, सीदो, कान्हो, चांद, भैरव और इसकी दो बहनें थी फूलो और झानू। इन सभी ने इस विद्रोह को नेतृत्व प्रदान किया, जिसमें मुख्य भूमिका सीदो की रही, इसके बाद दो नंबर पे कान्हो की रही। इस विद्रोह का प्रारंभ संथाल परगना क्षेत्र से हुआ, लेकिन यह सिर्फ संथाल परगना क्षेत्र में ही सीमित नहीं रहा दोस्तों, यह हजारीबाग, वीरभूम, छोटा नागपुर आदि क्षेत्रों तक विस्तृत हो गया। यह ओवरऑल देखा जाए झारखंड का एक बहुत बड़ा भूभाग इस विद्रोह के चपेट में आ गया था। तो हजारीबाग में जब विद्रोह हुआ तो हजारीबाग में इस विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? लुबाई मांझी और अर्जुन मांझी ने। ये प्रश्न ना जाने कितने बार आया है ना कि हजारीबाग में संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया, तो लुबाई मांझी और अर्जुन मांझी। आपको ऑप्शन में अक्सर अर्जुन मांझी मिलेगा, लुबाई मांझी बहुत कम मिलता है ना। तथा वीरभूम में जो वीरभूम इलाका है वहाँ पर गोरा मांझी ने, याद रखिएगा वीरभूम में किसने किया? गोरा मांझी ने। और हजारीबाग में आपका लुबाई मांझी और अर्जुन मांझी। मुख्य भूमिका किसकी रही? तो अर्जुन मांझी की। संथाल परगना के थोड़ा इतिहास को हम लोग देखें। संथाल परगना का जो इलाका है, यहाँ नाम है संथाल परगना, यानी संथालों की बहुलता है, संथाल ज़्यादा है, लेकिन ऐसा पहले नहीं था। 1790 ईस्वी तक इस इलाके में संथालों का निवास नहीं था। संथाल यहाँ जीरो थे ना। यहाँ पे किनका निवास था? पहाड़िया का। यहाँ पे निवास था पहाड़िया का। लेकिन पहाड़िया ऐसी आदिम जनजाति होती है जो कि पहाड़ों पे रहती थी और वो पहाड़ों से नीचे नहीं उतरते थे। वो कृषक जाति नहीं थी, लूट मार करने वाली जाति थी। तो पहाड़िया जनजाति से क्या होता था, अंग्रेजों को टैक्स तो मिल नहीं पाता था, क्योंकि इसको पकड़ना और इससे पार पाना बहुत मुश्किल थी, पहाड़ों के ऊपर में रहते थे। जिसके कारण अंग्रेजों ने चाहा कि इस इलाके में ऐसे लोगों को रखा जाए जो कृषक हो, है ना, जो खेती बाड़ी करे, ज़मीन का उपयोग करे, ताकि उससे हम लोग भू राजस्व टैक्स वसूल सकें।
इसीलिए धीरे धीरे अंग्रेजों ने इस प्रकार की रणनीति बनाई कि यहाँ पर संथालों को बसाने का एक तरह से कह सकते हैं बैकडोर से प्रयास किया। और इसके बाद यहाँ पर संथालों की आबादी काफ़ी बढ़ी और वो यहाँ पर बहुलता में रहने लगे और यह क्षेत्र संथाल परगना के नाम से जाना जाने लगा। तो विभिन्न क्षेत्र में शोषण भी हो रहा था, तो संथालों को अपना जगह भी चाहिए, अपना शांति वाला जगह भी था। अंग्रेजों ने भी इसका साथ दे दिया और इसे यहाँ बसाने का काम किया। और कहा जाता है 1815 से 30 के बीच सर्वाधिक संख्या में संथालों का इस क्षेत्र में आगमन हुआ। 1815 से 30 का जो पंद्रह साल का समय है, इस दौर में सबसे ज़्यादा संथालों का आगमन इस क्षेत्र में हुआ और उन्होंने यहाँ पर रहकर खेतीबाड़ी करना प्रारंभ किया। तो अठारह सत्तावन के विद्रोह का प्रारंभ को देखा जाए तो अठारह सत्तावन के विद्रोह का प्रारंभ कब हुआ? इस विद्रोह का प्रारंभ अठारह सौ पंचानवे, अठारह सौ पचपन में, 1855 में इस विद्रोह का प्रारंभ हुआ। और प्रारंभ कब हुआ और कहाँ हुआ? अठारह सौ पचपन में तब प्रारंभ हुआ जब संथालों ने अंग्रेजी उपनिवेशवाद, संथालों ने क्या किया, अंग्रेजी उपनिवेशवाद तथा अंग्रेजों एवं गैर आदिवासियों के शोषण के खिलाफ संघर्ष छोड़ने का मन बना लिया। आदिवासियों का जिस प्रकार से शोषण कर रहे थे, आदिवासियों का जिस प्रकार से शोषण हो रहा था, इसके खिलाफ इन्होंने मन बना लिया कि नहीं, इस अंग्रेजी उपनिवेश को उखाड़ फेंकना है, अंग्रेजी उपनिवेशवाद को उखाड़ फेंकना है। और सिर्फ अंग्रेजी को ही नहीं, यहाँ तक कि अंग्रेजों के जो चमचे थे, जो बड़े-बड़े महाजन थे, साहूकार थे, जो कि गैर आदिवासी थे, उनके खिलाफ भी ये विद्रोह था। 1855 का विद्रोह, संथाल विद्रोह सिर्फ और सिर्फ अंग्रेजों के खिलाफ नहीं था, यह जिसको कहते हैं जनरल भाषा में दिकू, ये दिकुओं के खिलाफ भी था। यानी यहाँ पर सबसे पहला जो मूल अगर कारण था तो ये गैर आदिवासियों दिकुओं के खिलाफ था। संथाल का विद्रोह किसके खिलाफ था? दिकू, जिसको गैर आदिवासी बोलते हैं, दिकू के खिलाफ था ना, दिकू। तो दिकू को सपोर्ट कहाँ से मिलता था? अंग्रेजों से। इसीलिए फिर ये अंग्रेजों के खिलाफ भी हो गया। यानी दिकू को जो सपोर्ट कर, कर रहे थे अंग्रेज, इसके कारण ये संथाल विद्रोह उनके खिलाफ भी हो गया और अंततः जाके ये पूरी तरह अंग्रेजों से ही टक्कर लेने लगी और एक तरह से अंग्रेजों के खिलाफ बहुत बड़ा इन्होंने बिगुल फूक, फूक दिया। इस विद्रोह से पूर्व इन्होंने क्या किया, 30 जून अठारह सौ पंचा, अठारह सौ पचपन को, 30 जून 1855 को भगनाडीह जो गांव है आपका साहिबगंज में, भगनाडीह गांव में लगभग 400 आदिवासियों द्वारा एक सभा की गई। इसमें एक नारा दिया, अपना देश अपना राज, अपना देश अपना राज। कौन सा नारा दिया? अपना देश अपना राज। और इस क्रांति का बिगुल फूक दिया। और इसी इस बैठक में जो सिद्धो थे उनको राजा, सिद्धो को राजा, कानू को मंत्री, चांद को प्रशासक, जो चांद थे उसको प्रशासक और भैरव को सेनापति नियुक्त कर दिया। सबको पद मिल गया। सिद्धू को राजा, कानू को मंत्री, चांद को प्रशासक और भैरव को सेनापति नियुक्त कर दिया गया। और एक तरह से कैसे विद्रोह का नेतृत्व कर्ता को अलग अलग कार्य दे दिया।
इस विद्रोह में जिस प्रकार संथालों ने भाग लिया तो अंग्रेजों ने इसका दमन करने का निश्चय किया और 7 जुलाई 1855 को अंग्रेज जनरल लॉयड के नेतृत्व में विद्रोह का दमन करने के लिए अंग्रेज जनरल लॉयड के नेतृत्व में सेना की एक टुकड़ी भेजी गई और इसी सेना की एक टुकड़ी में मेजर बारो, मेजर बारो भी थे, जिसकी हत्या सिद्धू ने कर दी। तीजो सिद्धू ने कह सकते कुल्हाड़ी से मारकर इसके टुकड़े कर दिए और मेजर बारो की मौत हो गई। इसी क्रांति कह सकते हैं, इसी विद्रोह के दौरान और संथाल विद्रोह के दौरान ही एक भारतीय मूल के ना, भारतीय महेश लाल और प्रताप नारायण, ये दो दरोगा थे जो कि अंग्रेजों की नौकरी करते थे। ये तो थे भारतीय, लेकिन अंग्रेजों की नौकरी करते थे और इन्होंने मुखबिरी करते थे, सूचना देते थे विद्रोहियों के बारे में ताकि उनको पकड़ा जा सके। महेश लाल और प्रताप नारायण, तो इनकी हत्या भी इन विद्रोहियों ने कर दी। महेश लाल और प्रताप नारायण की हत्या, जो कि भारतीय थे, उनकी हत्या इस विद्रोह के दौरान हुई थी, महेश लाल और प्रताप नारायण। अंग्रेजों ने सिद्धू और कानू पर काफ़ी दमन चक्र चलाया और सिद्धू पकड़ा गया और कानू भी पकड़े गए और दोनों को बड़हेत में फांसी दे दी गई। साहिबगंज बड़हेत जो है, यहीं पर सिद्धू कानू को फांसी दी गई थी। और चांद और जो भैरव थे, चांद और भैरव, उनकी वैसे जनरल हत्या कर दी गई। इनके कह सकते हैं मुख्य नेता एक प्रकार से चारों चले गए। इसके बाद क्या होना था, विद्रोह कमजोर पड़ गया, विद्रोह कमजोर पड़ गया और एक बार संथाल विद्रोह कह सकते हैं समाप्ति की ओर चला गया। इस विद्रोह को दबाने में जिस अंग्रेज अधिकारी ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई उसके बारे में आपको याद रखना है कि वो प्रश्न वहां से आते हैं। तो संथाल विद्रोह को दबाने में अंग्रेज अधिकारी कैप्टन अलेक्जेंडर, लेफ्टिनेंट थॉम्सन और लेफ्टिनेंट रीड ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। याद रखिए, कैप्टन अलेक्जेंडर, कैप लेफ्टिनेंट थॉम्सन और लेफ्टिनेंट रीड ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस विद्रोह में पचास हजार से अधिक संथाली पुरुष महिलाओं ने भागीदारी की, जिसमें पंद्रह हजार से अधिक विद्रोही मारे गए थे। पचास हजार से अधिक उन्हें भाग दिया, पंद्रह हजार से अधिक मारे गए थे। और इस विद्रोह की भयावहता को देखते हुए सरकार ने विद्रोह का दमन तो कर दिया, लेकिन इसके बाद क्या किया, संथाल परगना का जो क्षेत्र था उसे नॉन रेगुलेशन नामक अलग जिला बना दिया गया, ना अलग जिला बना दिया गया। और बाद में इसका नाम क्या हो गया, संथाल परगना। यानी संथाल विद्रोह का परिणाम क्या हुआ कि संथाल परगना को एक नया जिला बना दिया गया ताकि बाद में कभी विद्रोह ना हो। तो ये था साथियों संथाल विद्रोह से जुड़ी हुई क्लासेस आप सभी के लिए, jpsc PT के लिए। और ये भी कह सकते हैं स्टार्टिंग है, ये आपके लिए स्टार्टिंग है। और जैसे जैसे क्लासेस आगे बढ़ेगी हम लोग और भी अच्छे से इसको करते चलेंगे। बाद में वन वीक के बाद टेस्ट का भी आयोजन होगा, जैसे आपका एक सात दिन की क्लासेस होगी, फिर आपका टेस्ट भी लिया जाएगा।
ताकि आपकी तैयारी का एक तरह से रिवीजन हो सके विद इन टाइम और आपको अपने से फिर रिवीजन करने की ज़रूरत ना पड़े। इसी क्लासेस के साथ टेस्ट देने से आपका रिवीजन मेरे साथ जुड़कर ही कर सकते हैं, फिर आपको अलग से रिवीजन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting the Exam Fighter No 1। इसी प्रकार JPSC PT paper 1 और पेपर 2 की क्लासेस के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और बिल्कुल फ्री में आप सारे क्लासेस का लाभ ले सकते हैं, सारे सब्जेक्ट पढ़ सकते हैं जीरो फी में। सारे सब्जेक्ट यहाँ पे सारे सब्जेक्ट की पढ़ाई होगी। अभी स्टार्टिंग में हिस्ट्री हो रही है, इसके बाद पॉलिटी होगी, इकोनॉमिक्स होगी, ज्योग्राफी होगी। तो जीरो फी में आप बिल्कुल JPSC PT की कंप्लीट तैयारी प्राप्त कर सकते हैं हमारे साथ जुड़कर। तो हमारे साथ कंप्लीट तैयारी करने के लिए आपको हमारे साथ जुड़ना होगा और हमारे साथ जुड़ने के लिए आपको कोई फीस पे कोई पेमेंट नहीं लग रही है। बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन को क्लिक कर दें ताकि क्लासेस की वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिले और क्लासेस कर सके। Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting Exam Fighter No 1।